सब्सक्राइब कीजिए F study class channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज हम इस वीडियो में प्रमेय 10.10 को हल करेंगे। पीछे वाली वीडियो मैंने आपको प्रमेय 10.9 है वो सिद्ध करना बताया था। अगर वो वीडियो आपने अभी तक नहीं देखी तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको playlist का लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप प्रमेय 10.9 की वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए हम प्रमेय 10.10 को हल करते हैं। इसमें दिया गया है कि यदि दो बिंदुओं को मिलाने वाला रेखाखंड है उसको अंतर्वेश करने वाली रेखा के एक ही ओर स्थित दो अन्य बिंदुओं पर समान कोण अंतरित करे तो चारों बिंदु एक वृत्त पर स्थित होते हैं, यानी कि वे चक्रीय होते हैं। चक्रीय का मतलब होता है कि चार बिंदु अगर एक वृत्त पे है, एक वृत्त पे स्थित है, तो वो उसको हम क्या कहेंगे, चक्रीय कहेंगे। तो अब इसमें लिखा है कि दो बिंदु को मिलाने वाला रेखाखंड, एक बिंदु हमने ए लिया, दूसरा बिंदु बी है, इसको मिलाने वाला ये जो रेखाखंड है इसके एक ही ओर स्थित दो बिंदु है, इसके एक ही ओर हम ये मान लेते हैं इस साइड में ऊपर की ओर यहाँ पर दो बिंदु स्थित है, तो इसको नाम हम सी लिख देते हैं, ये बिंदु सी है, और एक बिंदु हम यहाँ पर ले लेते हैं, बिंदु डी मान लेते हैं इसको, ये बिंदु डी है। तो स्थित दो बिंदु स्थित दो अन्य बिंदुओं पर समान कोण अंतरित करें। अब ये जो AB जो बिंदु है, ये रेखाखंड है इसको जोड़ने वाला, इससे क्या हुआ कि ये जो रेखाखंड है यहाँ पर समान कोण अंतरित कर रहा है दोनों बिंदु पर, मतलब एक तो कोण यहाँ पर हम बनाएंगे, ये बनेगा ACB और दूसरा बनेगा ADB। तो ये दोनों कोण आपस में बराबर हो गए, ये इसमें हमें दिया गया है। तो देखिए इसमें आपको एक तो C को हम A से मिला देंगे इस तरह से, ऐसे मिला देंगे, और फिर हम C को B से मिलाएंगे तो ये B से मिला दिया। इसी तरह से एक बार A को D से मिला देंगे तो ये हो गया AD, और एक बार D को B से मिला देंगे तो ये हो गया D और B। इस तरह से आपको एक चित्र है वो बनाना है। अब इसने लिखा है कि ये दो बिंदु है AB, इनको जोड़ने वाले रेखाखंड है, इसको अंतर्वेश करने वाले रेखा के एक ही और दो बिंदु है, तो हमने मान लिए C और D, ये दो बिंदु है, स्थित दो बिंदु अन्य बिंदुओं पर समान कोण अंतरित करे। तो यहां पर देखिए समान कोण अंतरित कर रहे हैं, एक ये कोण बन रहा है और एक ये कोण बन रहा है C और D पे, तो ये दोनों कोण बराबर है, ये हमें प्रश्न में दिया गया है इस प्रमेय में। अब हमें सिद्ध ये करना है कि ये दोनों कोण बराबर है तो चारों बिंदु एक वृत्त पर स्थित होते हैं, अर्थात वे चक्रीय होते हैं। यानी कि हमें सिद्ध करना है A, B, C और D एक ही वृत्त के ऊपर स्थित बिंदु है। तो रचना में हम इसके अंदर एक वृत्त बनाएंगे और यहां पर एक पॉइंट लेंगे, उसको हम B से मिला देंगे, इसमें एक रचना होगी। तो सबसे पहले हमें दिया गया है वो मैं लिख देता हूं। हमें दिया है AB रेखाखंड, AB रेखाखंड के एक ही ओर, एक ही ओर बने कोण बराबर है, बने कोण बराबर है। तो ये दोनों कोण बराबर बने हुए हैं, बराबर है। तो एक ये कोण और एक ये कोण बराबर है, ये हमें दिया गया है। तो ACB, तो यहां पर लिख सकते हैं ACB बराबर हो जाएगा ADB के। तो कोण A, D और B, ये दोनों कोण बराबर हमें दिए गए हैं। अब इसके अंदर हमें सिद्ध करना है, वो लिख लेते हैं। सिद्ध करना है कि A, B, C और D चक्रीय है। चक्रीय का मतलब मैंने आपको बता दिया कि चारों जो बिंदु है A B C D वो एक ही वृत्त के ऊपर स्थित है, इसका मतलब चक्रीय होता है। तो A B C D चक्रीय है, ये हमें सिद्ध करना है। अब इसमें एक रचना करनी है। रचना में हम क्या करेंगे, एक वृत्त खींचना है, लेकिन वृत्त खींचेंगे हम कैसे कि एक वृत्त हम देखिए मैं आपको बता देता हूं, तीन बिंदु से एक वृत्त गुजर सकता है। तो हम ये मान लेंगे कि A B C इन तीन बिंदु से होते हुए हमें एक वृत्त बनाना है, मतलब कि रचना करनी है एक वृत्त की, जो बिंदु डी से नहीं गुजरेगा। सिर्फ A B और सी इन तीन बिंदु से हमें होते हुए एक वृत्त बनाना है जो बिंदु डी से नहीं गुजरेगा। और बाद में हमें यह सिद्ध करना है कि डी है वो भी इसी वृत्त के ऊपर स्थित है। तो ए बी सी तो पहले से हो जाएंगे और डी को हम बाद में सिद्ध कर देंगे, तो चारों बिंदु इसी वृत्त पे स्थित है, ये हम सिद्ध कर देंगे। तो चलिए पहले हम ए बी सी से होते हुए एक वृत्त है वो बनाते हैं। तो इस तरह से हम एक वृत्त बना लेंगे जो ए बी और सी इन तीन बिंदु से गुजरता है। अब देखिए डी है वो वृत्त से बाहर है, लेकिन सी और डी कोण ये बराबर है, ये हमें दिया गया था, वो मैंने लिख दिया है। अब हम ये मान लेंगे कि ये वृत्त है वो इस पॉइंट के ऊपर काटता है, तो इसको हम एक नाम देंगे कि ई है, ये पॉइंट ई है, ये जो बिंदु है वो ई बिंदु है, ये हम यहां पर लिख देते हैं। तो चलिए हम रचना में लिखेंगे बिंदु ए बी और सी से होकर जाने वाला एक वृत्त खींचा, एक वृत्त खींचा, जो बिंदु डी से नहीं गुजरता है। तो बिंदु डी से नहीं गुजरता, ए बी और सी तीन बिंदु से गुजरता है, डी से नहीं गुजरता। तो ये रचना में लिखना है। अब ई को हम बी से मिला देंगे, तो देखिए ई को बी से मिला देंगे तो ये भी रचना में लिखेंगे, तथा ई बी को मिलाया, ई और बी को भी मिलाएंगे तो ये रचना में लिख देंगे कि ई बी को मिलाया। चलिए अब इसकी उत्पत्ति लिखते हैं।
उपपत्ति में देखिए सबसे पहले हम ये लिखेंगे कि जो EB को मिला दिया तो अब यहाँ पर भी एक कोण बन जाएगा। यहाँ पर देखिए अगर इसको मिला देते हैं तो ये भी एक कोण बनता है। अब एक ये कोण और एक ये कोण दोनों वृत्त के अंदर है और वृत्त के एक भाग में यानी एक वृत्तखंड में कोण है। तो अगर एक वृत्तखंड में कोण बनते हैं तो वो कोण बराबर होते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं आपको बताऊं, मान लेते हैं कि ये एक वृत्त है, ये एक वृत्त है और वृत्त में ये जीवा है। ये मैंने आपको पीछे वाले प्रमेय में बताया था कि एक ही वृत्तखंड के कोण बराबर होते हैं। प्रमेय 10.9 में हमने चीज सिद्ध की थी। तो देखिए ये जीवा है और अब वृत्त के दो भाग बन गए, एक ऊपर वाला एक नीचे वाला। किसी एक भाग में हम कोण बना देते हैं, मान लीजिए ऊपर वाले भाग में हम इस तरह से कोण बनाते हैं, ये कोण बनाया तो एक ये कोण बना, फिर यहां से एक कोण हम इस तरह से ये बनाते हैं तो ये कोण बना। अब वृत्त के एक भाग में बने हुए यानी कि एक ही वृत्तखंड में ये जो कोण बने हैं ये दोनों कोण आपस में बराबर होते हैं। इसका कारण क्या है? कारण यही है कि एक ही वृत्तखंड के कोण हैं। तो यहां पर भी ऐसा होगा। अब एक ये कोण है और एक ये कोण है जो ई बना है, ये दोनों कोण वृत्त के एक भाग में स्थित है, मतलब एक ही वृत्तखंड के कोण है तो दोनों कोण बराबर है। तो हम लिखते हैं ACB कोण ACB बराबर हो जाएगा कोण AEB के। तो ये लिख देंगे AEB के। अब इसका कारण लिखना है कि एक ही वृत्तखंड के कोण है, एक ही वृत्तखंड के कोण है, इसलिए ये दोनों कोण बराबर होंगे। और हमें दिया गया है कि ACB है वो ADB के बराबर है, ये हमें दिया गया है। तो यहां पर हम लिख सकते हैं लेकिन कोण ACB जो है वो बराबर है कोण ADB के। ACB है वो ADB के बराबर है, ये हमें दिया है। तो यहां पर लिख देंगे कि हमें ये दिया गया है। अब देखिए अगर एक साइड बराबर ACB और ACB, अगर एक साइड बराबर तो दूसरी साइड को हम बराबर लिख सकते हैं, इसलिए यहां पर लिखेंगे इसलिए AEB कोण AEB बराबर हो जाएगा कोण ADB के। तो ये आ गया ADB के। AEB और ADB बराबर होने का मतलब क्या है? देखिए एक तो AEB और ADB, यानी ये जो कोण है वो इस कोण के बराबर, तो मतलब इसका मतलब तो ये हुआ कि दोनों कोण अलग अलग नहीं है, एक ही जगह है। तो इसका मतलब ये भी हुआ कि बिंदु E और बिंदु D वो भी अलग अलग नहीं है, एक ही जगह है। देखिए दोनों कोण बराबर होने का मतलब क्या है कि E और D जो बिंदु है वो दोनों अलग अलग नहीं है, वो एक ही जगह है। तो अगर E वृत्त के ऊपर है तो बिंदु D भी वृत्त के ऊपर ही होगा, क्योंकि दोनों चीज बराबर है। तो हम ये लिखेंगे कि ये दोनों बराबर होंगे कब, तो यहां पर लिखना है ऐसा तभी संभव है, तभी संभव है जब बिंदु डी व ई एक ही बिंदु हो, दोनों बिंदु अलग अलग ना हो, दोनों एक ही बिंदु हो, ऐसा तो तभी संभव हो सकता है क्योंकि दोनों कोण बराबर होने का मतलब क्या है कि डी और ई अलग अलग बिंदु नहीं है, एक ही बिंदु है। तो इसका एक कारण लिखे, ऐसा तभी संभव है जब बिंदु डी व ई एक ही बिंदु हो। अर्थात यहां पर लिख देंगे हम, अर्थात A B C D, A B C व डी एक ही वृत्त पर स्थित बिंदु है, स्थित बिंदु है, बिंदु है, क्योंकि बिंदु E है वो तो वृत्त पे है। अब D को हमने E के बराबर कर दिया, यानी ये दोनों कोण आपस में बराबर हो गए, तो बिंदु D और E भी बराबर हो गए। E अगर वृत्त के ऊपर है तो बिंदु D है वो भी वृत्त पे होगा। A B C ये तो पहले से ही, देखिए A B C है वो तो पहले से ही शुरू से ही ये वृत्त के ऊपर स्थित है, बस हमें तो D को है वो सिद्ध करना था। ये बिंदु D है वो भी वृत्त के ऊपर है, तो इसका मतलब चारों बिंदु है वो वृत्त के ऊपर स्थित हो गए। तो बिंदु जो E है और D है उसको बराबर कर देंगे, तो E वृत्त के ऊपर स्थित है तो बिंदु D भी वृत्त पर ही स्थित होगा। तो ये चीज हम लास्ट में लिख देंगे, अर्थात A B C D, A B C तो पहले से ही है और D है वो E के बराबर हो गया, तो E वृत्त पे है तो D भी वृत्त पे हो गया, तो एक ही वृत्त पर स्थित बिंदु है। तो इस तरह से प्रमेय 10.10 को आपको सिद्ध करना है। तो मेरे ख्याल से प्रमेय आपको कंप्लीट समझ में आ गई होगी। फिर भी इसके बारे में कोई सवाल या सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर देना। इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.